हेलो गाईज, आज मैं पहली बार जेंट्स थ्रेडिंग बनाने जा रही हूँ, मुझे ठाकुर गुर्व जी ने कमेंट किया था कि मैं जेंट्स थ्रेडिंग बना के दिखाऊं, तो उनी के कहने पर मैं जेंट्स थ्रेडिंग बना रही हूँ, तो देखे कैसे बनाते हैं, त तो अगर उसके forehead पर बाल हैं, तो वो भी हम सारे निकाल देंगे, क्योंकि सिरफ threading बनाएंगे, तो वो threading हमें थोड़ी अलग से दिखेगी, इसलिए हमें forehead के बाल भी निकालने होते हैं, और जैसे कि ladies के लिए हम threading बनाते हैं, तो वो थोड़ी हम sharp बना देते हैं, और पतली भी बना देते हैं, तो guys, gents की जब हम threading बनाएंगे, तो सबसे पहले forehead के बाल अटा देंगे, अगर हैं तो, और ज्यादा पतली threading नहीं करेंगे, थोड़ी मोटी threading ही रखेंगे, ज्यादा पतली threading gents के चेहरे पर जस्ती नहीं है, तो ये देखिए, एक threading मैंने बना दी है, इसी तरह से अब मैं दूसरी threading बना रही हूँ, और ये gents threading मैं पहली बार बना रही हूँ, क्योंकि मेरा ladies parler है, तो किसी ने comment में बोला था, तो इसी बज़े से मैं ये threading बना रही हूँ, क्योंकि मैं अपने viewers को नराज नहीं करना चाथती, तो ये देखिए, पता नह पहली बार बना रही हूँ, तो थोड़ा ही चक भी और ये बनाने में, तो दूसरी threading बना रहे हैं, एक हमने बना ली है, बस length भी निचेडने होती है, threading की, और सिरफ हम साइडों से बाल निकालेंगे, अपर और लोर के, और threading को थोड़ा मोटा ही रखेंगे, ये इसी तरह से एक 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 बाल हम निकालते जाएंगे, जैसे हम लेडिस threading करते हैं, लेडिस की threading करते हैं, इसमें ज्यादा कुछ नहीं होता है, जैंट्स में बट थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है, ये पतली ना बंजें, और आजू बाजू के जो hairs होते हैं, एक्स् तो threading एकदम अलग से दिखती है, बनाई हुई, नैचरल नहीं लगती है वो, थोड़ी दिखने भी भी नैचरल होनी चाहिए, तब ही वो threading अच्छी बनती है, और अच्छी लगती है, तो guys, आब हम forehead के मत बीच के बाल निकाल देंगे, तो ये देखिए, threading हमने बना दी ह तो ये झाल देखिए, तो ये भी ना हमने बना देती है।